हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो माई चैनल यूनिक पंजाबी फूट रैस्पी फ्रेंड्स आज हम आपके साथ शेर करने चाह रहे हैं शिमला मिर्च मटर और आलू की सब्जी बहुत ही टेस्टी बनती है अगर आप हमारे तरीके से बनाते हैं और हम इसमें क्रीम डाल के यह सब् क्रीमियम मलाई डाल के सब्जी बहुत ही टेस्टी बनती है आप जिरूर बनाएं अगर आपको हमारी यह रैस्पी अच्छी लगती है तो आप हमें कमेंट करके बताएं हमारे चैनल को लाइक करें शेर करें और सब्सक्राइब करना ना भूले साथ में बैल आइकन को भी ज मतर आलो की सब्सक्राइब मतर प्रीम ना यह आप मरें स्यूदा अब भी लिया है और नाने चैनल के बाद दो लिया है और सो ग्राम मैंने मटर ली है इसको बहुत है और यहां पर मैं फ्रेश मलाई ले रही हूं आज मैं मातर शी मलाई बनाने जा रही हूं एक टेबल और देखी तड़के के लिए यहां पर मैंने टमाटर लिया है एक टमाटर लिया है लहसुन लिया है अद्रक लिया है दो प्याज लिये मीडियम साइज के इन सबको मैंने बारी काट लिया है आदा चमच यहां पर मैंने साबुधनिया लिया है आदा चमच मैंने जीरा लिया ह में यूज करूंगी आदा चमच मैं गरम मसाला ले रही हूं मिर्च आप अपने टेस्ट के नुसार ले सकते हैं मैं आदा चमच मिर्च ले रही हूं लाल मिर्च पाउडर और आदे चमच से थोड़ा से जादा मैं हल्दी पाउडर ले रही हूँ नमक आप अपने स्वाद के नुसार ले सकते हैं मैं यहाँ पर एक चमच नमक ले रही हूँ देखिए चारों मसाले हमने ले लिए हैं तड़का लखाने के लिए तरसों का दे रही हूं इस фильм का लिए लाया कड़ाई हमने गयास पर रख दिया सबसे पहले मिश्च में दो टेबल्स फूं मेंस नॐ कर्याcript तेल डाल दे ला Walking देखिए तेल गरम हो चुका है सबसे पहले हम साबुत धनी और जीरा डाल देंगे यह देखिए दोनों चीज़े हो गई है लाल अब इसमें हम प्याल दाल देंगे अब रख भी दाल देंगे तीनों चीज़ों को मीडियम फ्लेम पे हलके हलके भून लेंगे चलाते हुए इस तरह से देखिए प्याज हो चुके हम इसमें हम तमाटर दाल देंगे प्याज को हमें तीन चारी मिनट तक मीडियम प्लेम पे भूना था तमाटर को हम 1-5 मिनट तक घून लेंगे इस चलाते हुए देखिए तमाटर भी हो चुके हम इसमें हम सबसे पहले मटर डाल देंगे ताकि मटर हमारे थोड़े नरम हो जाए मटर को भी थोड़ा से इस तरह से भून लेंगे हम प्याज तमाटर के साथ में एक गो मिनट तक कि देखिए दो से तीन मिनट तक हमने मटर को भून लिया है प्यास के साथ अब इसमें हम मसाले अड़ करेंगे मिक्स कर देंगे थोड़ा साम इसमें पाने डाल देंगे एक टेबल स्पून ताकि मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएं और थोड़ा पक जाएं मसाले आदा मिनट तक उसको पका लेंगे देखिए मसाला हमारा अच्छे से भून चुका है अब इसमें हम क्रीम डाल देंगे मिक्स कर देंगे आदा मिनट तक इसको पका लेंगे देखिए कितना प्यारा मसाले का कलर आ रहा है देख सकते हैं किस तरह से मलाई या क्रीम डाल के बनाएंगे तो बहुत ही टेस्ट यह आपकी शिमला मिल्च मटर बनते हैं आदा मिनट इसको और भून लेते हैं देखिए मसाला हमारा भून चुका सबसे पहले हम इसमें आलू एड कर देंगे आलू को मसाले के साथ 2-3 मिनट तक पका लेंगे देखिए आलू हमने डाल दी है इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे इसको 2-3 मिनट तक मिल्कुल मीडियम फ्लेम पर ढखके पका लेंगे ताकि हमारे आलू जो है वो अच्छे से पक जाएं लास्ट में हम इसमें शिमला मिल्चैड करेंग आलू थोड़े से नरम हो जाएं उसके बाद हम इसमें शिमला मिल्चैड कर देंगे देखिए हमने इसे एक दो बार चला दिया था सबजी को आलू हमारे बिल्कुल नरम हो चुके हैं कि देखिए कि इस तरह से हमने बिल्कुल भी इसमें पानी नहीं डाला है इस टीम में ही आलू हमारे पक चुके हैं अब इसमें शिमला मिल्चैड डाल के 10 मिल्चैड के लिए पका लेंगे इस तरह से मिक्स कर देंगे पानी इसमें बिल्कुल नहीं डालेंगे गयास का फ्लेम बिल्कुल स्लिम कर देंगे सिम कैस पर हम इसे 10 मिल्चैड पका लेंगे ठक के एक दो बार हम इसे बीच में चला देंगे ताकि सबजी नीचे ना लगने पाएं इस तरह से हम इसको एक दो बार चला लेंगे फिर कवर करके पकने के लिए रख देंगे इसको देखिए परफेक्ट प्रेकस हमाई सबजी बन चुकी है एक दो बार इसे हमने चला के फिर से कवर करके पका लिया है अब बहुत अच्छी हमाई सब्जी बनी है देखिए तेल बिल्कुल ऊपर आ चुका है अब इसे इस तरह से चला देते हैं देखिए बिल्कुल हमने इसमें पानी में डाला है सारी सब्जी हमारी स्टीम से बनी है अब इसे हम सर्व करने के लिए सर्विंग बाउल में निकाल लेंगे अब देखिए बहुत अच्छी हमाई यह सब्जी बनी है अब मलाय डाल के हमने सब्जी बनाई है मलाय या करीम डाल कर आगर आप सब्जी बनाते हैं इस तरह से मट्र शिमला मिर्चालू तो बहुत यह सब्जी बनती है आप इसे पराठे या सिंपल चपाती के साथ ट्राइ कर सकते हैं बहुत टेस्टी सब्जी लगती है अब हम थोड़ी सिस में फ्रेश क्रीम डाल के इसको गार्निश करेंगे देखिए हमने इसे गार्णिश कर दिया है बहुत ही टेस्टी इस तरह से सबजी बनती है आप जरूर बनाएं इस तरह से क्रीम डाल के मट्रा आलू शिमला मिट्च की सबजी तो कैसी लगी आपको यह रैस्पी हमें जरूर बताएं कमेंट करके हमें बताएं तो मिलते हैं अगले नई रैस्पी के साथ होके बाए अगले नई रैस्पी के साथ होके बाए